नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नोलोजी विद बिवेक जहां हम मोगल और केम्पूटर टेक्नोलोजी से जुड़े हुए कभी सारे वीडियो से लेकर आते रहते हैं अगर आप हारे चैनल पर नय हैं और आपने हम लेकर आये हैं एक्सल से संबंदित है और तो बहुत अच्छी ट्रिक इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आपके बहुत जादा काम आएंगी दोस्तों आपने देखा होगा यह मारे पास को डेटा है और आपको प्रिंट करना है और प्रिंट करते टाइम आपने देखा होगा कि जब मार्जन सेट कर रहे होते हैं कुछ इस तरीके से यह देखिए जब भी हम इस तरीके से इसको सेट कर रहे होते हैं तो आपने देखा होगा मैं आपको यहां पर यह देख रही हैं मैं क्या करूंगा यहां पर एक डिटा और था दोस्तों तो मैं पहले इ जो है आपको आपको दिखाऊंगा मैं कि किस तरीके से यह देखिए और जब मैं माले जी इसको भी कमप्रेस करना चाहता हूँ जैसी मैं इसको कमप्रेस करूंगा तो यह देखिए जो है इसको सही करने में भी दिख्कत आती है फिर हम इसको ऐसे ड्रैक करते हुए गूमते हैं जब हम इसको ऐसे ड्रैक कर लेते हैं तब यह नंबर में इसको करूंगा तो आप देखिए यह जो है नंबर में नहीं जा रहा है ऐसा है नहीं बन रहा है और आप किसी को भी कर लें यह जो केटिगरीस आप देख रहे हैं मैं जिस चीज को भी कम कर रहा हूं वह चेंज नहीं हो रही है वह एड्जस्ट हो रही है एकॉर्डिंग टू साइज और यह बहुत अची ट्रिक है और यह कैसे होगी यह मैं आपक आप देता हूं हम दोस्तों को यह इस तरीके से जो है स्लेक्ट कर लेना है और स्लेक्ट करने के बाद आप जैसी फॉर्मिट सेल पर आएंगे यहाने के बाद आपको यह जो ऑप्शन देख रहा है श्रिंक टू फिट आप इसको कर देंगे अब यह जो आपका डेटा है प् देखा देता हूं आप देखिए इसका साइज चोटा हो जाएगा लेकिन यह हैज में कनवर्ट नहीं हो रहा है और यह जो है एडजस्ट कर रहा है आपके वैल्यू को और यह जो आपका मार्जिन है उसको तो दोस्तों यह बहुत अच्छा ओप्शन था मैं एक बार और दे गशन देखा होगा आपको कहा जाता है की यह जो डेट आप ने बनाया है इस डीटा को आपको जो है इसकी एक अधनी पिक्चर बनानी है और इस पिक्चर को बनाने के लिए आप यहां से कट कपी करते हैं कट कपी करते टाइम कभी-कभी बहुत ज़यादा दिक्कत हो जाती है आपको एक सिंपल सी ट्रिक है इस पूरी डेटा को यहां से आप कवर कीजिए और कपी कर लीजिए जैसी आप copy करेंगे ये देखिए आपको symbolize करता है ये जो आपको borders दिख रही है ये हमने data copy कर दिया है अब आपको ये key press करनी है जो आपको screen पर दिख रही है alt hvi जैसी हम ये करेंगे ये देखिए ये इसका clone बन गया है और ये image बन गई है ध्यान से आप देख सकते हैं ये image बन गई है और इस image को आप यहां से copy करिए copy करने के बाद proper आप इसको word में लेकर जल सकते हैं और यहां पर आप इसको paste कर सकते हैं ये देखिए कितना अच्छा काम हो गया है ये अब आप इसको छोटा वड़ा करते रही है ये data जो है accurate भी होगा direct वहां से उठकर आया है और बहुत ही आसान तरीके से आप जो है किसी भी excel format को select करने के बाद उसका copy बना सकते हैं मान दीजिए इस चोटे से data को कीजिए इसको copy कीजिए alt h v i press कीजिए ये देखिए ये image बन गई है इसकी ये देख सकते हैं आप आप इसको copy करिए देन आप इसको भी जो है यहाँ पर इस तरीके से insert कर सकते हैं तो यह बहुत अच्छा तरीका बहुत अची ट्रिक थी दोस्तों और ऐसा लगा कि आपकी वीच पर शेयर करना चाहिए इस वीडियो को आप भी शेयर कीजिए अपने दोस्तों को बताइए ये वीडियो जो भ झाल